मैंने जोम के साथ, घमंड के साथ ये कहते थे कि देखिए हम ऐसा काम करने जा रहे हैं कि हमको लोग गोली मार देगा। पूरे देश में बिहार एकमात्र ऐसा राज्य है जहां भूमि सुधार नहीं हुआ, कि सबको एक तरह की शिक्षा। ये बहुत पुराना सपना है, आज़ादी के लड़ाई का भी सपना है। पंद्रह साल में आपने क्या किया भाई? बिहार सबसे गंदा राज्य और बिहार की राजधानी सबसे गंदी राजनीति। मैंने अखबार छापता था, पहले पहले पेज पर छापता था, कभी लालू यादव ने फोन करके संपादक को कहा होगा कि आपने क्यों जो है ये छापा? एक भी आदमी ऐसा कहने वाला नहीं है।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। जेडीयू 24 नवंबर को 15 साल बेमिसाल कार्यक्रम करने जा रही है। Nitish Kumar की सरकार के 16 साल हो चुके हैं और इन 16 सालों में 15 साल Nitish Kumar ही मुख्यमंत्री रहे हैं बिहार के। उनके नेतृत्व में बिहार में खूब विकास हुआ है। उन तमाम बातों को गिनवाएंगे, 15 साल कितना बेमिसाल रहा, ये बातें अब विपक्षी खेमे से भी हम पूछने के लिए पहुंच चुके हैं। Shivanand Tiwary हमारे साथ हैं। आपने तो देखा है 15 साल क्या-क्या तस्वीरें रहीं, 15 साल बेमिसाल की बातें हो रही हैं, शराबबंदी कानून हो या फिर बिजली पानी सड़क की बात हो, इन सब मुद्दों पर चर्चाएं होंगी, बातों को रखा जाए।
देखिए, Nitish Kumar से हमारा बहुत पुराना संबंध रहा है, हम उनकी पार्टी में भी रहे हैं और बल्कि Nitish Kumar ने बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने के लिए जो अभियान समिति बनाई थी उसके हम संयोजक थे और हमने बहुत मेहनत से बिहार के साथ तो जिस ढंग से शोषण हो रहा है और बिहार को जिस तरह से उपनिवेश बनाकर रखा गया है, इसको हमने विस्तार से काम करके हम लोगों ने उसका फोल्डर भी छपवाया था। तो काम जो है दिखाई दे रहा है, मान लीजिए सड़क बनी, बिजली बनी, लेकिन जो ऐतिहासिक काम जो हो सकता था जिसमें Nitish Kumar ने कदम पीछे हटा लिया, वो दो तीन काम हम आपको हम बताना पूछना चाहेंगे उनसे कि क्यों नहीं हुआ। जैसे पूरे देश में बिहार एकमात्र ऐसा राज्य है जहां भूमि सुधार नहीं हुआ, लैंड रिफॉर्म्स का काम नहीं हुआ, पूरे देश में हो गया, बिहार में नहीं हुआ। Nitish Kumar की सरकार बनी तो उन्होंने बंदोपाध्याय जो बंगाल के रहने वाले थे, राज्यसभा में हमारे साथ सांसद भी थे, पूरा नाम उनका हम भूल रहे हैं, उनकी अध्यक्षता में एक कमीशन जो है कमिट बनाया। बंदोपाध्याय साहब वही हैं जिन्होंने बंगाल में जो वामपंथियों की सरकार बनी थी और उन लोगों ने जो लैंड रिफॉर्म्स किया था, वो उसके लिए भी उनका इस्तेमाल जो है वामपंथी सरकारों ने किया था। उनका ये कहना था, मैंने उनसे पूछा था कि भाई रिपोर्ट आपने दे दिया, Nitish Kumar ने क्यों नहीं किया? तो अखबारों में से खबर ये मिल रही है कि आपका ये कहना है कि यहाँ साहब जो अमुक साल तक बटाईदार जो है खेत जोतेगा उसी का हो जाएगा मिल्कियत। कहा कि एकदम गलत बात है। हमने बंगाल में जो लैंड रिफॉर्म्स हुआ है उससे हल्का जो है ये कानून बनाने का हमने अनुशंसा किया था। Nitish Kumar उस समय अपने साथ जो उठने बैठने वाले लोग थे उनको बहुत माने माने जोम के साथ, घमंड के साथ ये कहते थे कि देखिए हम ऐसा काम करने जा रहे हैं कि हमको लोग गोली मार देगा। उनकी ऐसी धारणा थी कि इतिहास में वो अमर हो जाएंगे। सही बात भी, अगर लैंड रिफॉर्म्स करते तो अस्थायी रूप से उनका नाम जो है माने लंबे अरसे तक इतिहास में लिखा जाता। उसके बाद दूसरा जो कमीशन उन्होंने बनाया था कि सबको एक तरह की शिक्षा, ये बहुत पुराना सपना है, आज़ादी के लड़ाई का भी सपना है। अभी जो शिक्षा में गैर बराबरी है कि जो रुपए पैसे वाले लोग हैं, धनी मानी लोग हैं, उनके बच्चों को एक तरह की शिक्षा मिलती है। उससे जो मध्य वर्ग है, निम्न मध्य वर्ग है, वो जो है छोटा छोटा जो गांव और कस्बे में अंग्रेजी स्कूल खुला हुआ उसमें पढ़ रहा है, और जो एकदम माने गरीब तबका है उसमें भी अपने बच्चों को पढ़ाने की लालसा जो है पैदा हुई है, भूख पैदा हुई है, वो सरकारी स्कूल में बच्चों को भेज रहा है। ये इसको भयानक गैर बराबरी है ये शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में। उस मामले में उन्होंने मुचकुंद दुबे के अध्यक्षता में कमेटी बनाई, कोई कमेटी पर कोई अमल नहीं किया, कोई अमल नहीं किया। उसी तरह से आप स्वास्थ्य के क्षेत्र में देख लीजिए, अभी जो कोरोना आया, कोरोना से कलई खुल गई। कलई खुल गई इसलिए कि कोई भी इनका माने रसूखदार, चाहे पदाधिकारी हो या राजनेता हो, ये माने ना, न नालंदा मेडिकल कॉलेज में माने भर्ती हुआ, न पटना मेडिकल कॉलेज में भर्ती हुआ, न आईजीएमएस में भर्ती हुआ। एक आदमी भी नहीं, मुख्यमंत्री के परिवार का सदस्य उसको कोरोना हुआ, वो भी भारत सरकार का जो एम्स है वहां जो है जाकर के लोग एडमिट हुए। तो अब अभी हाल में इन्होंने कहा कि पीएमसीएच को वो दुनिया का सबसे बड़ा अस्पताल जो है बनाने जा रहे हैं। पंद्रह साल में आपने क्या किया भाई? आप देख लीजिए दरभंगा का जो अस्पताल है और वहाँ का जो मेडिकल कॉलेज है उसकी क्या स्थिति है। माने इतना बदबू है जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है।
वो तो कहते हैं कि पहले तो वो भी नहीं था।
फिर माने पहले से बना हुआ था, इनके आने के बाद बना है क्या Darbhanga medical college? Darbhanga medical college बहुत पुराना मेडिकल कॉलेज है, ये उनके आने के। अभी जो है देखिए स्वच्छता का जो माने जांच पड़ताल हुआ, पटना सबसे गंदी राजनीति के रूप में पंद्रह साल में कूड़ा उठवाने के, शहर से कूड़ा कैसे उठेगा और कहां उसको फेंका जाएगा, वो आप बंदोबस्त नहीं कर पाए। बिहार सबसे गंदा राज्य और बिहार की राजधानी सबसे गंदी राजनीति राजधानी, ये माने स्थिति है, ये उपलब्धि है। अखबारों को उठा करके देखिए, माने पदाधिकारियों का माने पदस्थापन तक नहीं हो रहा। जिस आज आज ही हम देख रहे थे किसी अखबार में कि जो सीओ लोग है, माने जिनका काम लैंड के साथ जुड़ा हुआ, ज़मीन के साथ जुड़ा हुआ, ज़मीन बंदोबस्ती के साथ, लगान वसूली के साथ जुड़ा हुआ है है ही नहीं। पहले के ज़माने में जो डिप्टी कलेक्टर लोग सीए होते थे, बीडीओ होते थे, तो सीओ को अलग से ट्रेनिंग दी जाती थी, क्योंकि ज़मीन संबंधित जो कानून है वो इतना पेचीदा है कि उसके बारे में अगर अलग से जानकारी नहीं मिलेगी तो लोग ठीक से काम नहीं कर सकते हैं। आज के अखबार में छपा हुआ सीओ है ही नहीं। अब ये जो शिक्षकों की बहाली का मामला है, तीन लाख शिक्षकों का माने क्या नाम है, बहाली निकलती है और उसके एक डेढ़ साल के बाद, दो साल के बाद जो है एग्जामिनेशन की बात होती है और उसके बाद लड़के जो है दौड़ते रहते हैं, जुलूस निकालते रहते हैं, लाठी खाते रहते हैं और तब तब भी बहाली नहीं हो पाती। अभी तीन लाख जो है बहाली लटका हुआ है। तो नीतीश जी को बताना चाहिए कि पंद्रह साल में आप जो है अपने प्रशासन में वर्क कल्चर जो है नहीं, कार्य संस्कृति जो है आप नहीं माने पैदा कर पाए, जिसका जो काम है आपके प्रशासन में, जिस स्तर का, जिस पदाधिकारी का काम है, वो काम नहीं हो रहा है। और इसीलिए जनता दरबार में लोग आ रहे हैं। आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले जो जनता दरबार हुआ था, उसमें एक लड़का जो है आइडेंटिटी कार्ड लेके दौड़ रहा था, उसके आइडेंटिटी कार्ड पर लड़की का फोटो था। अब भला बताइए, वो दौड़ते दौड़ते थक गया। इतना साधारण सा, ये साधारण ये गंभीर भूल मानी जाएगी, इस भूल के सुधार के लिए वो मुख्यमंत्री के दरबार में आया। क्या है भाई, आपने क्या कार्रवाई किया, क्यों ऐसा हुआ? जहां उसका माने निदान हो जाना चाहिए तो वहां अनुदान क्यों नहीं हुआ, आपके पास आया। इस तरह से जो छोटी छोटी बातें आती रहती हैं, डीजी साहब देखिए, सेक्रेटरी साहब देखिए, अरे क्यों आ रहे हैं आपके यहाँ, जिसको फैसला करना था उसने फैसला क्यों नहीं किया? ये कहीं से है ही नहीं। कोई भी दफ्तर हो, बिना पैसा के आप काम नहीं करा सकते हैं। और हालत ऐसी हो गई है कि यहाँ अखबार में अखबारों पर बिल्कुल नियंत्रण है, डेमोक्रेसी खत्म हो गई है। उन्नीस सौ तिरासी में हमको याद है कि जगन्नाथ मिश्रा जी ने अरे मीडिया के मुंह पर जाब लगाने के लिए कानून बनाया था। उस कानून के खिलाफ प्रेस बिल जो है आया था, उस हम लोगों ने विरोध किया था। Nitish Kumar उस विरोध में शामिल थे, हम लोग साथ ही जेल में रहे, डेढ़ महीना से ऊपर रहे। आज क्या हालत है भाई? हमको याद है जब हम लोग Nitish Kumar के साथ थे और लालू यादव पर फॉडर स्कैम हुआ था, एक भी पत्रकार ये नहीं बता सकता है, आप जो भी शिकायत कीजिए लालू यादव का, लेकिन एक भी पत्रकार ये नहीं बता सकता है कि लालू यादव के खिलाफ में जो मैंने अखबार छापता था, पहले पहले पेज पर छापता था, कभी लालू यादव ने फोन करके संपादक को कहा होगा कि आपने क्यों जो है ये छापा।
एक भी आदमी ऐसा कहने वाला नहीं है। यहाँ तो ऐसी हालत है, छप जाता है तो उस पत्रकार को यहाँ से हटाने के लिए, उसको नौकरी से निकालने के लिए, और नौकरी से नहीं संभव है तो यहाँ से हटा देने के लिए पैरवी होती है, विज्ञापन जो है बंद हो जाता है। और हालत ऐसी है कि गुलाम वाली स्थिति हो गई है पत्र, पत्रकारों की, संपादकों की। संपादक लोग सीनियर लोग हैं, उनका बाल बच्चा से आना है, कहाँ से कमाएंगे, कहाँ से खिलाएंगे साहब, ये हालत है। कोई नहीं डर के मारे छापता। ये हालत हो गई है। तो आपके यहाँ डेमोक्रेसी खत्म है, आपके यहाँ प्रशासन में भ्रष्टाचार है, रोज जो है अपराध की खबरें जो है छप रही हैं, अपहरण जो है शुरू हो गया है। आज ही एक लड़की का बयान छुपा छपा है, हाजीपुर में वो माने रेल में बैठी हुई थी और किसी ने डंडा से उसके हाथ पर मारा, उसका मोबाइल गिर गया। गिर गया तो देखा वो इमरजेंसी वाले खिड़की के पास बैठी हुई थी जिसमें रॉड नहीं लगा हुआ था। लड़क हाँ गिर गया। उसके बाद देखी कि सोना का मैंने हाथ में कुछ पहने हुई, चूड़ी पहने हुई है, उसको खींच लिया ट्रेन से, गिर गई रेलवे लाइन पर। बाप बाप चिल्लाती रही, कैसे कैसे रगड़ रगड़ के पड़ोस के घर में पहुंची तो वो लोग अस्पताल में भर्ती कराया। ये स्थिति हो गई है क्राइम की। और आप कह रहे हैं कि माने एक ही काम दिखाई दे रहा है। आज देखिए, माने अखबार में जो खबर छपी है, कल से जो छप रही है, माने ताबड़तोड़ छापामारी और <laughs> लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में बंद किया जा रहा है। आतंकवादियों के खिलाफ भी इतनी सक्रियता भारत सरकार नहीं दिखा रही है जो Nitish Kumar जो है सक्रियता जो है दिखा रहे हैं। हमने कहा है कि जो बड़ी बड़ी बातों पर नहीं अड़ सका, जो बंदोपाध्याय कमीशन पर नहीं माने अड़ सका, जो मुचकुंद दुबे कमीशन पर नहीं अड़ सका, जो विधानसभा में घोषणा किया कि हम मिट्टी में मिल जाएंगे फिर नहीं किया, अपने उस संकल्प पर नहीं अड़ सका, वो दारू के सवाल पर प्रतिष्ठा का सवाल बना करके लोगों को पकड़वा रहा है, जेल भेज रहा है। मुसहर टोली में छापामारी हो रही है। गरीब, सबसे गरीब, सबसे निचले तबके के लोग हैं। आपने पता किया है कि जिन लोगों को आप पकड़ के जेल में भेज रहे हैं उनका परिवार का खर्चा कैसे चलेगा भाई? अगर वो करता है परिवार के, वही कमा के, वही परिवार का भरण पोषण बाल बच्चों को खिला रहे हैं, अगर वो जेल चला गया तो उसके परिवार को कौन खिलाएगा? आपने कहीं पता किया है? ये ढोंग है। और क्यों आप इतना बेचैन है भाई? पंद्रह साल बेमिसाल, अभी तो अरे कोई चुनाव भी नहीं है। असल में दिक्कत क्या हुई है इनके साथ, इनका जो अहंकार था वो अहंकार टूटा। पिछला जो विधानसभा का चुनाव हुआ उसमें जो बड़े भाई की इनकी भूमिका थी वो आ गए, छोटे में भी बहुत छोटे भाई के भूख में चालीस इकतालीस जो है इनके विधायक जो है जीते।
अब ये जो है एकदम परेशान है। अभी जो दोनों उपचुनाव हुआ, इस दोनों उपचुनाव में ये क्या कह रहे थे, ये हमारा कैंडिडेट नहीं है, एनडीए का कैंडिडेट है, ये संजय जायसवाल का कैंडिडेट है, ये सुशील मोदी का कैंडिडेट है। जो पहले एक होता था कि भारतीय जनता पार्टी के लोग भी Nitish Kumar का चेहरा टांग करके वोट मांगने जाते थे, अपने नेता का नाम नहीं ले रहे थे, आज उलट गई स्थिति। अब Nitish Kumar अपने नाम पर अपने कैंडिडेट का वोट नहीं मांग रहे हैं, वो सब नेताओं का नाम लेकर के, एनडीए का नाम लेकर के, जीतन राम मांझी, मुकेश सहनी के उम्मीदवार हैं, इस तरह का उन्होंने भाषण किया। तो पंद्रह साल बेमिसाल का की वजह यही है, उनका आत्मविश्वास जो है डिग गया है और उनको लग रहा है कि हमारी हैसियत जो है एक जमाने में जो बड़े भाई की थी, वो छोटे में भी छोटे भाई की भूमिका हो गई है। ये जो हीनता का भाव है, ये हीनता का भाव जो है उनको खाया जा रहा है और इसलिए बगैर जरूरत के आप जो है ये अभियान एक चला रहे हैं कि साहब पंद्रह साल बेमिसाल, यही है पंद्रह साल बेमिसाल का की कथा हमारे नज़र से।
पंद्रह साल बेमिसाल की असली सच्चाई क्या है, असली वजह क्या है, ये Shivanand Tiwary ने विस्तार से बताई है। आपने सुना होगा, पुरानी बातों की भी चर्चा की है जो हम और आप जो नई पीढ़ी के लोग हैं वो नहीं जानते हैं, उन्हें भी जानने को मिला होगा। इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।